तीस मिनट की कम नींद भी बिगार सकती है बच्चों के हेल्थ का खेल इस्टडी में हुआ हैरान करने वाला क्लासा नींद इतनी बड़ों के लिए जरूरी है उससे अधिक जरूरत बच्चों को होती है इसको लेकर हाल ही में स्टडी हुई स्टडी में सामने आया कि अगर तीस मिनट की भी नींद की कमी हुई तो बच्चों को बीमारी का सामना करना पड़ सकता है नींद लोगों की सेहत के लिए जरूरी है डाक्टरों के एक वर्क का कहना है कि साथ से आठ गंटा रोज जरूर स होना चाहिए रोज छे घंटे से कम सोने वाले लोगों को मांसिक तोर पर समस्याएं पैदा हो जाती है ऐसे लोग डिप्रेशन एंजाइटी और अन्मेंटरी इल्नेस के सिकार हो जाते हैं आम तोर पर नींद की समस्या बड़े लोगों में देखने को मिलती है लेकिन किया आपने कवी सोचा है कि नींद कम होने का प्रभाव बच्चों की सेहत पर भी कितना अधिक पड़ता है नींद की कमी भी बच्चों के स्वास्त पर बिप्रीत प्रभाव डालती है इसको लेकर हाल ही में स्टडी की गई और स्टडी में कई फैक्ट हैरान करने वाले सामने आ यह स्टड़ी जामा नेटवर्क ओपन में पब्लिस की गई। इसमें न्यूजी लेंड में रहने वाले आठ से बारा साल के बच्चों पर अध्यन किया गया। इन सभी बच्चों के सोने पर नजर रखी गई। सोध करताओं ने देखा कि एक सब्ता तक बच्चे सामान समझ से एक घंटा पहले सोने गए। और दूसरे एक घंटा बाद में सोने गए। बच्चों के नीद में गलबड़ी होने को भी नोटिस किया गया। अध्यन में जो कुछ दिख रहा था सोध करता उसे नोट करते भी जा रहे थे। जो नियमित तोर पर सोय जिन्होंने आट से ग्यारा घंटे की नीद ली उनका स्वास्त बहतर रहा। वहीं जो लोग हर दिन तीस मिनट कम नीद ले रहे थे। एक सब्ता के मुलंकन के बाद सामने आया कि ऐसे बच्चों में स्वास्य संबंधी दिक्कते होने लगी। वह फोकस नहीं कर पा रहे थे। ठकान जैसी इस्तित में रहे थे। अध्यन में अन्य पहलियों को भी सामिल किया गया। या भी पूछा गया कि माता पिता और अन्य साथियों के साथ उनका ब्यो इनर्जिकली फिट रहते हैं या नहीं। स्कूल में समय गुजानने के बाद दोस्त और परिवार के साथ समय बिताने के लिए इनर्जी बची है या नहीं। काफी बच्चों ने सच्छम ना होने का जवाब दिया। तो आज आपने जाना कि बच्चों के लिए परियाप्त नींद कितनी है जरूरी। उमीद है आपको ये एपिसोड पसंद आया हो। इसी प्रकार की नए नए वीडियो को देखने के लिए